गुड मॉर्निंग, मैं doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि chest pain के क्या-क्या कारण होते हैं। चेस्ट जो है वो अपना नेक और एब्डोमेन के बीच का एरिया है और ये लंग, हार्ट, इसोफेगस और मसल्स और बोन से मिलकर बना रहता है। तो इन पांचों ऑर्गन में यदि कोई भी दिक्कत होता है तो अपने को chest pain हो सकता है। हर chest pain हार्ट के कारण ही है ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। जब भी अपने को chest pain होता है तो उस पेन को पहचानना बहुत ज़रूरी है कि वो हार्ट का है या और किसी कारण से है, क्योंकि यदि हार्ट के कारण है तो उसको इग्नोर नहीं करना है, आपको तुरंत अपना मेडिकल एडवाइस लेना है और उसका ट्रीटमेंट लेना है। तो हार्ट का जो पेन रहता है वो एकदम सेंटर में रहेगा चेस्ट में, और ऐसा लगेगा जैसे छाती पे बहुत भारी वजन किसी ने रख दिया हो, छाती में पूरा हैवीनेस रहेगा, सांस लेने में दिक्कत रहेगी और साथ साथ में नोजिया, वोमिटिंग, उल्टी जैसा मन रहेगा, थकान रहेगी, चक्कर आएगा। और ये जो पेन है, हार्ट का जो पेन रहता है वो रेडिएट करता है पूरा आर्म में, फोर आर्म में, right side, back side, epigastrium, गले में, जाम में, हर जगह ये रेडिएट कर सकता है। यदि इस तरह का पेन है तो अपन समझ सकते हैं कि ये हार्ट के कारण है। दूसरे कॉमन कारण रहते हैं chest pain के लिए लंग से रिलेटेड। यदि अपने फेफड़ों में कोई भी इन्फेक्शन है, जैसे pneumonia हो गया या pneumothorax हो गया, या pneumothorax के साथ साथ में यदि pulmonary embolism है या अपने को कोई ट्यूबरक्लोसिस हुआ है फेफड़े का, तो उनमें भी chest pain रहता है। तो वो वाला पेन है जो मेनली आप जैसी डीप ब्रीथिंग लेंगे या सांस के साथ में पेन रहेगा, साथ में आपको खांसी भी आएगी और आपको सांस लेने में भी थोड़ा दिक्कत रहेगा, तो वो अपन पहचान सकते हैं कि ये लंग के कारण है। तीसरा कारण रहता है जो स्टोमक से रिलेटेड या Gastrointestinal पेन बोलते हैं जिसको, जैसे यदि आपको बहुत ज़्यादा एसिड बनता है, acidity रहती है, gastritis रहती है, पेट में कोई ulcer है, तो वो वाला पेन अपना पूरा सेंटर लाइन में रहेगा, क्योंकि जो अपना इसोफेगस है वो सेंटर में रहता है, तो पूरे इसोफेगस के साथ साथ वो पेन रहेगा और अपने गले में एकदम खट्टा खट्टा टेस्ट लगेगा, बार बार मुंह में पानी आएगा, सलाइवेशन ज़्यादा रहेगा। तो और जैसे ही अपन लेटते हैं लेटते हैं तो जो एसिड एकदम से ऊपर इसोफेगस में आता है तो वो पेन अपना ज़्यादा हो सकता है। तो यदि इस तरह का पेन है तो वो गैस के कारण acidity का पेन रहता है। नेक्स्ट कारण हो सकता है Musculoskeletal, यानी अपनी जो मसल्स हैं या जो रिब्स रहती हैं उनके यदि कोई चोट लगी, उनमें trauma हो गया या उनमें इन्फ्लामेशन है कोई, या फिर एक टर्म रहता है जिसको costochondritis बोलते हैं, <clears throat> यानी यदि रिब्स में कोई इन्फ्लामेशन वगैरह है तो वो भी एक पेन अपना chest pain हो सकता है। और उसमें जैसे आप जहाँ पेन है वहाँ पे दबाएंगे तो वो पेन एकदम से ज़्यादा रहेगा, टेंडरनेस रहेगी और मूवमेंट करने पे पेन ज़्यादा होएगा। इसके साथ एक पेन और रहता है जिसको Herpes Zoster बोलते हैं। उसमें आपको क्या बॉडी पे एक पर्टिकुलर एरिया पे रेड रेड रेसेज रहेंगे और एकदम पेन रहेगा। वो वाला पेन हर्पीज के कारण रहता है, वो आप देख के भी पहचान सकते हैं। नेक्स्ट एक रहता है cervical pain, यानी यदि आपके नेक में पीछे पेन रहता है, जब भी आप मूवमेंट करते हैं नेक पेन रहेगा और वो पेन आपका रेडिएट भी कर सकता है हाथ में, लिम्स में, हाथ में झंझनाहट भी रहेगी, क्योंकि वो पेन जहाँ जहाँ भी अपनी नर्व जाती हैं वहाँ पे वो पेन हो सकता है और वो नर्व कंप्रेशन के कारण रहता है, तो वो cervical pain भी आप पहचान सकते हैं। इसके साथ यदि आप बहुत ज़्यादा कई बार tension में रहते हैं, Anxiety में रहते हैं या depression में हैं, तो भी अपने को chest pain फील हो सकता है, तो उसको भी आप पहचानें। तो इस तरह chest pain के कई कारण रहते हैं। उसमें जैसे कार्डियक कारण एक हो गया, उसके अलावा लंग पैथोलॉजी है या पेट से रिलेटेड है या मसल से, रिब से रिलेटेड हो गया, सर्वाइकल का हो गया, Herpes Zoster का हो गया, तो ये कई सारे कारण रहते हैं chest pain के। तो ये नहीं है कि हर पेन जो है हार्ट का ही है, लेकिन जब भी आपको लगे कि ये पेन हार्ट का हो सकता है, यदि स्पेसिफिक सारे सिम्टम हैं chest pain के साथ में दूसरे सिम्टम भी है, तो आप ज़रूर उसको इग्नोर ना करें। और कुछ बेसिक टेस्ट हैं जिससे अपन chest pain को इवैल्यूएट कर सकते हैं कि ये किस कारण हो रहा है, तो जिसमें एक ईसीजी रहता है, इको रहता है, चेस्ट एक्सरे रहता है और एक नेक का भी अपन यदि नेक पेन है, सर्वाइकल है तो नेक का एक्सरे करवा सकते हैं। इसके साथ ब्लड टेस्ट जैसे सीबीसी है, एलएफटी है, तो उससे में यदि अपने इन्फेक्शनों का कोई काउंट्स बढ़े हुए हैं तो वो भी पता चल जाता है। इन इन्वेस्टिगेशन में दिक्कत आती है, उसी के अकॉर्डिंग उसको ट्रीट करते हैं।